Welcome to Nayan Ultimate. हम लोग आधुनिक भारत के इतिहास में आज सूरत विभाजन पढ़ने वाले हैं। इसमें एक एक पॉइंट पे चर्चा करेंगे कि सूरत का विभाजन क्यों हुआ था, क्या हुआ था, इसमें तमाम सारी चीज़ों पे बात करने वाले हैं। देखो, एक तो आप लोगों को मैं बता दूं कि मैं छोटा छोटा टॉपिक करके आप लोगों को आधुनिक भारत कंप्लीट करा दूंगा। जैसे मैंने पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कंप्लीट कराया था, इसके बाद बंगाल विभाजन, सूरत विभाजन, ऐसे ऐसे करके मुस्लिम लीग की स्थापना, लखनऊ अधिवेशन, रौलट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड, ऐसे करके छोटा छोटा वीडियो आएगी आप लोगों को आधुनिक भारत के लिए। तो आप लोग थोड़ी सी समय निकाल के उसे देखते रहे, जो कि आप लोगों का तमाम सारी परीक्षा है, जो कि पीसीएस हो गया किसी भी राज्य का, साथ में एसएससी सीजीएल हो गया, सीपीओ हो गया, रेलवे हो गया, सब परीक्षा में एक काम देगा। पीसीएस के लिए भी मैं बेहद ही शानदार कंसेप्ट बता रहा हूं, तो आप सब लोग अंत तक बने रहे। साथ में आप लोगों को मैं बता दूं कि आप लोग हमारे Telegram चैनल से भी जुड़े, डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दे दिया गया है। अब देखो, सूरत विभाजन 1907, ये तो सब लोगों को पता होगा कि सूरत विभाजन कब हुआ था। बहुत लोगों को पता होता है कि सूरत का विभाजन 1907 में हुआ था और उसमें कांग्रेस की अध्यक्षता किसने किया था, तो रास बिहारी घोष ने किया था। देखो, सूरत विभाजन में रास बिहारी घोष, कई लोग बोस बता देते हैं, तो आप लोग याद रखना रास बिहारी घोष, ये याद रखना आप लोग। इतना बात सबको मालूम होता है, लेकिन सूरत का विभाजन क्यों हुआ इसके बारे में पता कुछ ही लोगों को होता है। तो आप लोग देखो, आधुनिक भारत बहुत ही लगभग लगभग आज आप लोगों को मैं बता दूं कि आजकल जो भी एग्जाम की तैयारी करता है, जो भी एग्जाम आता है, उसमें आधुनिक भारत से अच्छा खासा प्रश्न पूछा जाता है। तो इसीलिए मैं आप लोगों को डेली, अब कोशिश मैं करूंगा, बहुत दिनों से देखो वीडियो नहीं आ रही थी चैनल पे, आप लोग भी सोच रहे होंगे कि सर, तो इसके कई सारे कारण थे। एक तो वीडियो चलता नहीं है तो थोड़ा सा मोटिवेशन कम मिलता है, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो देखने के बाद शेयर ज़रूर करें, शेयर करना ना भूलें, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है बनाने में, पढ़ाने में, तो आप लोग शेयर ज़रूर करें। अब देखो, हम शुरू करने वाले सूरत विभाजन 1907। सबसे पहले आप लोग समझेंगे कि नरम दल और गरम दल, इसके बारे में बात करने वाला हूं। तो देखो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर 1885 को होता है, ठीक है। और 1850 स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान 1885 से लेके 1905 के युग को उदारवादी युग कहा गया है, उदारवादी युग कहा गया है। और 1905 से लेके लगभग लगभग 1915 तक, कई जगह 1918 भी या 1920 भी, उग्रवादी चरण कहा गया है। और तीसरा चरण जो है 1918 के बाद का जो युग है वो गांधी युग के नाम से जाना जाता है, जिसमें गांधी जी केंद्र बिंदु रहा है जिसका। तो हम लोग आज नरम दल और गरम दल के विभिन्न सारे नेताओं पर बात करने वाले। नरम दल के नेता वो लोग थे जो लोग जिनका लक्ष्य था अनुनय विनय, प्रतिवेदन, भाषण इत्यादि के माध्यम से ब्रिटिश सरकार के समक्ष अपना मांग रखता था। उग्रवादी ये लोग थे जिसका लक्ष्य जो था स्वराज की प्राप्ति करना। जब अनुनय विनय, प्रतिवेदन, भाषण इत्यादि से उनके अधिकारों की मांग की पूर्ति नहीं हुई तो उन्नीस सौ चार पाँच में एक गुट का प्रभाव स्पष्ट रूप से कांग्रेस के अंदर दिखने लगा, जिसे उग्रवादी कहा गया। अब देखो उदारवादी और उग्रवादी में कौन-कौन से नेता शामिल थे, सबसे पहले इस पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं। फिर हम लोग देखेंगे सूरत का विभाजन क्यों हुआ था और विभाजन के फलस्वरूप क्या हुआ। देखो तो उदारवादी को कई बार नरमपंथी नेता भी कहते हैं, तो आप लोग उसमें कंफ्यूज नहीं करना है। हो सकता है कई जगह उदारवादी की जगह पे नरमपंथी भी लिख ले, तो इसमें आपको कंफ्यूज नहीं करना है। अब इसमें देखो कौन कौन से लोग थे, तो दादा भाई नेहरू जी, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, ठीक है, ये वही हो गया डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी, मदन मोहन मालवीय इत्यादि लोग उदारवादी नेता थे। उदारवादी को नरमपंथी भी कहते हैं। अब देखो कई बार एग्जाम में ऑप्शन दे दिया जाता है, कई एग्जाम में आता है क्वेश्चन कि इनमें से कौन उदारवादी नेता थे या इनमें से कौन उदारवादी नेता नहीं थे या कौन उग्रवादी नेता थे। तो आप लोगों को इससे याद रखने की जरूरत है। उदारवादी में हो गया दादा भाई नेहरू जी, गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, फिरोज शाह मेहता, डब्ल्यू सी बनर्जी और मदन मोहन मालवीय, ये सब कौन थे? उदारवादी नेता थे। अब देखो उग्रवादी नेता कौन कौन थे, तो उग्रवादी को गरमपंथी भी कहते हैं, याद रखना आप लोग, उग्रवादी को गरमपंथी भी कहते हैं या अतिवादी भी कई जगह लिखा रहेगा। पूछ देगा अतिवादी नेता कौन थे, तो अतिवादी का मतलब आप लोग समझ जाना कि उग्रवादी है, गरमपंथी है, तीनों एक ही चीज हुआ। इसमें कौन कौन थे? लाल बाल पाल आप लोग याद रखना, और अरविंद घोष। लाल लाल का मतलब हो गया लाला लाजपत राय, बाल का मतलब बाल गंगाधर तिलक और पाल का मतलब हो गया बिपिन चंद्र पाल। तो ये हो गया उदारवादी और उग्रवादी का कंसेप्ट अब क्लियर हो गया। अब देखो सूरत विभाजन 1907 हम लोग पढ़ने वाले हैं। देखो सूरत विभाजन आखिर क्यों हुआ, शुरुआत से हम लोग शुरू करने वाले हैं। देखो कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन आप लोगों ने पढ़ा होगा और मैंने भी पढ़ाया था कांग्रेस वाली वीडियो जो, तो कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन 1906 में होता है, आप लोग याद रखना, हो सकता है किसी एग्जाम में पूछ दे। तो कलकत्ता अधिवेशन में क्या हुआ कि अध्यक्ष बनने के पद को लेकर विवाद हो गया। विवाद यह हुआ कि उदारवादी चाहते थे कि रास बिहारी घोष जो है इसकी अध्यक्षता करे। 1906 की कलकत्ता अधिवेशन की मैं बात कर रहा हूं। और उग्रवादी चाह रहे थे बाल गंगाधर तिलक। कई अन्य स्रोतों पे लाला लाजपत राय दिया रहता है।
ठीक है, लेकिन अंतः अध्यक्ष बना दिया जाता है दादा भाई नौरोजी को। तो देखो 1906 अधिवेशन में क्या हुआ, अध्यक्ष पद के लेके नरम दल और गरम दल में एक विवाद हो गया कांग्रेस के अंदर में। उदारवादी चाहते थे रासबिहारी घोष और उग्रवादी बाल गंगाधर तिलक या इसको चाह रहे थे, लेकिन दादा भाई नौरोजी जो अध्यक्ष बने कौन थे? उदारवादी नेता थे। यहां मैंने बताया था ना उदारवादी थे। एक तो यहां पे विवाद हुआ। इसके बाद 1907 का जो सूरत अधिवेशन हुआ था इसमें पुनः विवाद हो गया अध्यक्ष पद के लेके। उग्रवादी चाह रहे थे, उग्रवादी था ये कि लाला लाजपत राय या बाल गंगाधर तिलक दोनों में से किसी एक को बनाया जाए। वहीं उदारवादी नेता चाह रहे थे कि रास बिहारी घोष बने और अंत में रास बिहारी घोष ही बनता है। एक कारण तो ये हो गया और, और दूसरा कारण था स्थान को लेकर। उदारवादी चाह रहे थे कि सूरत में हो, उदारवादी सूरत चाह रहे थे और उग्रवादी नागपुर में चाहता था, लेकिन हुआ कहाँ तो सूरत में ही हुआ। अन्य कारण बंगाल विभाजन के संबंध में था कि उदारवादी चाह रहे थे बंगाल विभाजन जो हुआ था तो बंगाल विभाजन के फलस्वरूप स्वदेशी आंदोलन एक होता है, स्वदेशी आंदोलन होता है, तो स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का जो उदारवादी चाह रहे थे इसका प्रसार बंगाल तक ही सीमित रहे। वहीं उग्रवादी चाह रहे थे व्यापक तौर पे भारत के अन्य हिस्सों में हो। इन्हीं सब कारणों से क्या हुआ कि सूरत अधिवेशन 1907 में कांग्रेस पार्टी में विभाजन हो गया दो भागों में। तो आपको समझ में आ गया कि सूरत सूरत अधिवेशन में विभाजन क्यों हुआ था, सूरत विभाजन क्यों हुआ था और विभाजन के फलस्वरूप क्या हुआ था, कांग्रेस में दो दल अलग अलग हो गए। कौन सा? नरम दल कहा जाए या उदारवादी दल, और एक दूसरा दल अलग होकर के आया जो था गरम दल। गरम दल को उग्रवादी भी कहते हैं, अतिवादी भी कहते हैं, और नरम दल को उदारवादी या नरमपंथी भी कहते हैं। ठीक है, तो सूरत विभाजन आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। सूरत विभाजन कब हुआ था तो आप लोग याद रखना, बहुत लोगों को याद होगा कि 1907, आप लोग ये याद रखना। सूरत अधिवेशन कहाँ पे हुआ था तो सूरत में हुआ था, आसान है। इसकी अध्यक्षता किसने किया था तो रास बिहारी घोष। ये पॉइंट आप लोगों को याद रखने की जरूरत है। सूरत का विभाजन क्यों हुआ था तो कारण मैंने यहाँ पे बता दिया कि 1906 के अधिवेशन में, देखो मेंस वगैरह में भी आप लोग लिखोगे तो इस पर लिख सकते हो पॉइंट बना के कि सबसे पहले 1906 में जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था कलकत्ता में, इसमें अध्यक्ष पद के लेकर पहली बार विवाद विवाद हुआ था। उदारवादी चाह रहे थे रास बिहारी घोष बने, उग्रवादी बाल गंगाधर तिलक या लाला लाजपत राय को चाह रहे थे, लेकिन अंत में उदारवादी नेता दादा भाई दादा भाई नौरोजी को इसकी अध्यक्षता किया। पुनः सूरत अधिवेशन में अध्यक्ष पद को लेकर विवाद हुआ, यहाँ पे रास बिहारी घोष बनता है। इसके बाद स्थान को लेकर एक विवाद था स्थान के लेकर क्या विवाद था? उदारवादी चाह रहे थे कि सूरत में हो और सूरत में ही हुआ, और उग्रवादी चाह रहे थे नागपुर में होगा। अन्य कारण बंगाल विभाजन के संबंध में था। उग्रवादी चाह रहे थे कि बंगाल विभाजन के खिलाफ जो स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन हुआ था व्यापक तौर पे भारत के अन्य हिस्से में फैले, लेकिन उदारवादी चाह रहे थे सिर्फ और सिर्फ बंगाल तक सीमित रहे। इन्हीं सब कारणों से 1907 में सूरत में क्या हुआ, कांग्रेस दो भागों में बंट गया, गरम दल और नरम दल। उम्मीद करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। तब तक आप लोग पिछला वाला वीडियो जो हमने पढ़ाया है आधुनिक भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, तो स्वतंत्रता संघर्ष का पार्ट मैं पढ़ा रहा हूं अभी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और बंगाल विभाजन, और तीसरा पार्ट ये था, तो आप लोग उसको देखते रहे। प्ले लिस्ट में साइंस भी देखे, बिहार का जिसका एग्जाम है, बिहार, बिहार बीपीएससी जिसका है, तो Bihar special की शानदार ढंग से क्लास डली हुई है, तो आप लोग उसको देखें। साथ में Nayan Ultimate नाम का मेरा Telegram चैनल भी है, Telegram से भी आप लोग जुड़े। बाकी धन्यवाद।